हेलो गैस कैसे हैं आप लोग स्वागत हैं आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गैस की मोटो जी 84 5G फोन को आप लोग कैसे पावर ओफ कर सकते हो without इस पावर बटन पे क्लिक किये अगर आपके फोन में जो है ये पावर बटन खराब हो गया है पावर बटन जो वो काम नहीं कर रहे हैं तो आप लोग अपने फोन को कैसे पावर ओफ करोगे तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा गैस आप लोगों को इसलिए वीडियो को लास्तक देखिए और अगर वीडियो पसाण आए वीडियो को लाइक कर दीजिये और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लिजिये तो चलिएगा इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो without power button अपने phone को power off करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने phone के settings में जाना है settings में जाने के बाद यहाँ पर से आप लोगों को नीचे scroll down कर लेना है नीचे आप लोगों को एक option देखने को मिलेगा गा तो इस accessibility के option पे click कर दीजिए click करने के बाद यहाँ पर से आप लोगों को फिर से नीचे scroll down कर लेना है और यहाँ पर देख सकते थोड़ा नीचे scroll down करते एक option होगा accessibility menu का तो इस accessibility menu पे click कर देंगे क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते और एक options देखने को मिलेंगे accessibility menu shortcut का जो फिलाल मेरे phone में off है तो इस option को जो है आप लोगों को on करना होगा तो on करने के लिए हम इस पर click करेंगे click करते allow का option आएगा allow पर click कर देंगे तो देख सकते हैं इसा करते ही option जो हमारे phone में on हो गया है तो यह option तो हमने on कर दिएगा इस लेकिन इसको use कैसे करेंगे देख सकते ही यहाँ पर एक green color का यहाँ पर एक button यहाँ पर आ गया है तो इसको इस accessibility menu shortcut तो इस पर click कर दिजिए क्लिक करने के बाद power का एक option देखने को मिलेगा power पर click कर दिजिए और यहाँ पर से देख सकते हैं आप लोग अपने phone को power off कर सकते हो देख सकते हैं तो ऐसे करके जो है आप लोग आने Moto G 80 और 5G phone को power off कर सकते हो without इस power button पर click किये तो कैसा लगा आप लोगों कोई वीडियो अगर वीडियो पसान आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी subscribe जरूर से कर लीजिए मिलते हैं कर लेक नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई